मैगी खाना किसे पसंद नहीं, हर किसी को मैगी बहुत ही टेस्टी लगती है और मैगी अगर आटा नूडल्स हो तो क्या बात हो, सोने पे सुगागा हो जाता है तो आप अगर आटे नूडल्स को इस तरह से बनाएंगे तो आटा नूडल्स तो है ना नूर्मल वाली मैगी खाना आप बोल जाएंगे और यह बहुत ही हल्दी है कि यह आटे से बनती है तो आप इस रेसिपी को जरूर से ट्राइ किजेगा अशुरू से एन तक वीडियो को जरूर से देखिएगा तो चलिए देखते हैं इस मज़दार्स रेसिपी कैसे बनाते हैं तो चलिए बनाना सूरू करते हैं और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेर करें और लाइक करें आटा नूदल्स बनाने के लिए सबसे पहले हम 3 नूदल्स लेंगे गलेंगे, क्यांकि जो करने के बाद यहां पर फ्लेम को लोग रखेंगे और लोग फ्लेम पे इसे लिए भूमरNewने को 2 दर के लिए इस प्रौनने लिए बूमस पशनाएं यहां पर सांचीन होंदे। नोडल माईटकर आपने ते काराही के डालएं अहां हमें प्राइब करने से अजह रएशते मित जो जितना इसे हमें भुणना है तो बीच-पीच में आप इसे जरूर से चलाते रहें टेस्ट में करको अभी हमें नहीं डालना है तो यहां पर देख सकते हैं थोरा सक कलर चेंज हो गया है इस तरह से फ्राइ करने से जो है नूडल का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है अब यह यह न hikrss कर लिया था एक चमस भर के आप इसमें डाल दें और डालने के बद जो है ना टेस्ट मेंकर को भी शांच्सान डालना है तो यहा पर तीनों को मैंने डाल दिया उसके बाद जो है इसमे नहीं डालाएं गिगे मसाला अम्लेय को मैगिक कर आता है जो इसे आप जर तो यहां पे इसे अचल से नमक डालाक नहीं डालक है,Now, यहां पे आपी इसे लगातार चलते हुए लगातार क्याईिया है अब इसमें हम डालेंगे 4 कप पानी, तो 3 नूडल्स के लिए मैं यहाँ पे 4 कप पानी डाल रही हूँ, अगर आपको ग्रेवी वाली चाहिए तो आप इसमें 5 कप पानी डाल सकते हैं, लेकिन ऐसे यह ड्राइब बहुत ही टेस्टी बनती है, तो आप इस तरह से जरूर से ए आप दो से चार मिनेत जितना पका लें, उससे ज़्यादा हमें इसे लहीं पकाना है, इस बात का आप जरूर ध्यान रखेंए 2-4 मिनिट जितना ही हमें, जैसे ही 2-4 मिनाट हो जाए आप धककन खोलना के इसे मिक्स कर लें, मिक्स करने के बाद आप देख सकते हैं, ग्रेव कर पत्ता अगर आपके पास हो तो जरूर डाले नहीं हो तो कोई बात ने skip कर दें यहाँ पे मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ इसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है तो यहाँ पे इसे बच्चे क्या बड़े क्या सब को यह बहुत ही पसंद आएगा और आठा नूडल्स है तो कोई टेंशन भी नहीं है इसे आप हफ्ते में दो से तीन बर बना सकते हैं तो बनाने के बाद अगर आपको रेसिपी पसंद आया तो ज्यादा स्यादा फ्रेंस और फैमिली के साथ ज